हेलो दोस्तों, आज की वीडियो भी हमेशा की तरह टू द पॉइंट ही होगी, लेकिन इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपने थंबनेल और टाइटल से ही देख लिया होगा कि आज की वीडियो Character Certificate के लिए है कि हम इसके लिए कैसे online अप्लाई कर सकते हैं और इसको कैसे हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले चलिए हम अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं और यहाँ सर्च बार में आपको सर्विस प्लस जेके सर्च कर लेना होगा। जो सबसे पहला ऑप्शन आएगा आपने उस पर क्लिक कर लेना है। आपके सामने होम स्क्रीन पे लॉगिन का ऑप्शन आएगा, आपने उस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपसे लॉगिन डिटेल्स मांगी गई हैं। अगर आप ऑलरेडी इसके यूज़र्स हैं तो आप वो डिटेल भर के लॉगिन कर लें, नहीं तो यहाँ पे साइन अप करके अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते। तो चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ से आपको अप्लाई फॉर सर्विसेज पे क्लिक कर लेना है और नीचे एक और ऑप्शन आएगा व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज, आपने इस पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे जो भी सर्विसेज अवेलेबल हैं आपके सामने आ जाएंगी। आप यहाँ सर्च बार में सर्च भी कर सकते हैं, नहीं तो पेज वाइज भी आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम पेज बाय पेज जाते हैं। फर्स्ट पेज पे नहीं है, सेकंड पे भी नहीं है, थर्ड पे भी नहीं है, फोर्थ पे आप सीरियल नंबर 39 पे देख सकते हैं, Character certificate के लिए है, तो आपने इस पे क्लिक कर लेना है। जब आप क्लिक कर लेंगे तो आपके सामने application form for character certificate आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेनी है, फिर सब डिस्ट्रिक्ट, और यहाँ पे आपको अपनी बेसिक डिटेल भरनी है, तो वो भर लें। तो चलिए हम भर लेते हैं जल्दी से। अपनी डिटेल्स भरने के बाद आपको I agree पे क्लिक करके नीचे जो वर्ड वेरिफिकेशन है आपने वो भी लगा लेनी है और सबमिट पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपकी वो सारी डिटेल्स जो आपने भरी थी वो आपके सामने आ जाएंगी। अगर आपको कुछ गलत लग रहा है तो आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं, नहीं तो आपने अटैच एनेक्सर पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं कि ये ऑफिस ऑफ तहसीलदार में सबमिट होगी और ड्राफ्ट रेफरेंस नंबर आप ये नोट कर लें, तो आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं, नहीं तो आपको अटैच एनेक्सर पे क्लिक करना है और जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको अपलोड कर लेने हैं। जैसे सबसे पहले आइडेंटिटी प्रूफ आपको ये चाहिए होगा, आपने सेलेक्ट कर लेना है जो भी आप अपलोड करना चाहें जो आपके पास अवेलेबल है। फिर उसके बाद एड्रेस प्रूफ है, जो भी आप सिलेक्ट करना चाहें जो भी आपके पास अवेलेबल है आपने वो सिलेक्ट करके अपलोड कर लेना है।
थर्ड नंबर पे report of concern SHO. SHO से आपने रिपोर्ट ले लेनी है। तो रिपोर्ट लेने के बाद आपको वो फाइल भी अपलोड कर लेनी होगी। और लास्ट में अदर, यहाँ पे अगर आपके पास कोई और डॉक्यूमेंट है जो आप चाहते हैं कि आप अपलोड करें तो यहाँ पे आपने उसका नाम लिख लेना है। फाइल को सिलेक्ट करके आपने इसको स्कैन कर लेना है। तो यहाँ पे अब आपने सेव कर लेना है। तो फाइनल सबमिट करने के बाद आपके सामने आपकी रेफरेंस आईडी आएगी, आपने उसको सेव कर लेना है और आप उस रेफरेंस आईडी से आप अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं कि कहाँ तक पहुँची है, कब आपकी सर्टिफिकेट जो है वो इशू होगी। तो इस तरह से आपको इनकम सर्टिफिकेट जो है वो बना लेनी है। विद इन वन वीक आपकी इनकम सर्टिफिकेट जो है वो बन जाएगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.